पहली बात की जो GST है वो charge by the registered seller. जी, जो GST है वो कौन चार्ज कर सकता है? रजिस्टर्ड सेलर ही चार्ज कर सकता है। मींस रामलाल जो रजिस्टर्ड है उसके पास GST नंबर है, जैसे हम लोगों के पास भी GST नंबर है, और वो GST नंबर कौन अलॉट करता है? गवर्नमेंट अलॉट करती है। तो अगर उसके पास GST नंबर है, मतलब वो रजिस्टर्ड सेलर है, तभी वो GST किसी का काट सकता है। इसका मतलब यह है, अगर कोई रजिस्टर्ड सेलर है जिसके पास GST नंबर है, वही GST किसी का काट सकता है, अदरवाइज नहीं काट सकता। जैसे मान लो हम आपसे फीस लें और फीस के अलावा हम बोले भैया आपको तो GST भी देना पड़ेगा, और हम आपसे GST ले लें, लेकिन हमारे पास GST काटने का अधिकार नहीं है, मतलब GST नंबर है ही नहीं। जिस बंदे, जिस सेलर के पास GST नंबर नहीं है वो GST काटने का अधिकार भी नहीं रखता। समझ गए? जिसके पास GST है वही GST काट सकता है, और जो GST का पैसा है वो लेने के बाद, सेटअप करने के बाद अगर आ, उसको पेबल है तो वो गवर्नमेंट को पे करेगा। क्लियर है बात ये? तो GST नंबर किसके पास हो सकता है? जो GST है वो वही बंदा चार्ज करेगा जो रजिस्टर्ड सेलर है, अदरवाइज नहीं कर सकता। क्लियर है बात ये? पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है ऑन इंट्रा स्टेट सेल। ये इंट्रा स्टेट सेल क्या होता है? बोथ CGST और SGST आर चार्ज। जो इंट्रा स्टेट सेल होती है इस पे दोनों चार्ज करते हैं हम लोग। क्या चार्ज करते हैं? CGST भी चार्ज करते हैं और SGST भी चार्ज करते हैं। ये क्या होता है जी? दिल्ली का माल दिल्ली में है, दिल्ली का माल दिल्ली में है, और ये इंट्रा स्टेट सेल। और जो इंटर स्टेट सेल होता है इसमें IGST चार्ज करते हैं। अब सर ये इंट्रा इंटर इसमें बड़ी कंफ्यूजन होती है। देखो, दिल्ली का माल दिल्ली में ही बेचा जा रहा है, मैं दिल्ली में हूं, हमारा कोई स्टूडेंट दिल्ली में है, वहां पे जो है वो CGST और SGST दोनों चार्ज होगा। कोई अगर इन, आ, दिल्ली के बाहर, जैसे कि मान लो मैं दिल्ली में हूं, एक मान लो कोई बंदा बिहार में है, अब यहां से लेन देन हो रहा है, सेल परचेज हो रहा है एक तरीके से, तो यहां पे जो GST चार्ज होगा उसको बोलेंगे IGST. क्या बोलेंगे इसको? IGST. अगर आप सीए करना चाहते हैं और सीए फाउंडेशन में आप एनरोल करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी को।
अकेडमी ज्वाइन करने का मेरा मेन रीज़न ये था कि मुझे वहाँ पे एक तो टीचर का पढ़ाने का वे बहुत अच्छा लगा और वहाँ पे हमारे पास किसी हमें किसी एक टीचर पे डिपेंड कभी नहीं होना पड़ा कि अगर हमें उनके उनसे ही पढ़ना है तो उन्हीं से पढ़ना है। हमें अगर टीचर को स्विच करना पड़े, हमें किसी और टीचर से बैच अच्छा लगे पढ़ना, तो हम उनके पास जा सकते हैं पढ़ने के लिए।
तो डाउट कैसे होता है?
सर डाउट का टीचर का एक तो आप क्लास, अगर आप लाइव क्लास ज्वाइन करते हैं तो आप ऑन लाइव टीचर से बात करके चैट बॉक्स में। और अब न्यू फीचर ऐड हुआ था अनअकैडमी में, हम टीचर से ऑन माइक, हम सीधा क्लास ऑन लाइव क्लास में हम उनसे माइक पे भी बात कर सकते हैं।
हाँ, ये एक बहुत अच्छा फीचर है। कई बार ऐसा होता है कि टीचर कहीं बिजी हैं, एंगेज हैं, तो आपको एक ग्रुप मिलता है जिस ग्रुप में आप रह के बाकी बच्चे, लेट us suppose आपको कोई डाउट है तो आप उस ग्रुप में पोस्ट करते हैं और बाकी बच्चे भी उसका रिप्लाई कर सकते हैं, या टीचर, नो डाउट टीचर तो बाद में रिप्लाई करेंगे। तो ये एक अच्छा फीचर है। अनअकैडमी पर सीए इंटरमीडिएट ग्रुप वन के लिए एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर आपको बेस्ट फैकल्टी मिलती है अपनी क्लासेस के लिए। आपके लिए एक स्पेशल ऑफर है, 24 महीने की प्लस सब्सक्रिप्शन सिर्फ ग्यारह सौ पच्चीस रुपए प्रति माह में मिलता है। रियली ये मजेदार बात है, क्योंकि इतनी कम फीस में शायद आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट को तो ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। अगर आप V I J A Y two zero two two ये कोड यूज करते हैं तो आपको सब्सक्रिप्शन पर एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो अभी विजिट करें और join classes for CA intermediate. एक होता है इंटर स्टेट, एक होता है इन आ, ये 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 इंट्रा स्टेट है, यह है इंटर स्टेट। देखो इंट्रा, इंटर में इसको ऐसे याद रखो, इंटर एक माल दिल्ली से बाहर जाएगा, मान लो बिहार ही जाएगा, तो दिल्ली से बिहार जाने के लिए बिहार में एंटर करना पड़ेगा, तो एंटर, इंटर और इंट्रा, इंट्रा वाला जब एंटर वाला इंटर वाला याद रखोगे तो इंट्रा वाला याद रहेगा अपने ही स्टेट में, अपने ही स्टेट में माल बेचने के लिए। क्लियर है जी? नाउ जैसे बिहार का माल अगर बिहार में बिकेगा तो वहां पे क्या लगेगा?
Intra.
इंट्रा लगेगा। IGST नहीं, बिहार का माल बिहार में बिकेगा तो क्या लगेगा?
Intra.
इंट्रा। दिल्ली का माल दिल्ली में बिकेगा तो इंट्रा, हरियाणा का माल हरियाणा में बिकेगा तो इंट्रा।
Intra.
और अगर ये माल, अगर ये माल हरियाणा का माल दिल्ली आ गया, अब बताओ क्या लगेगा? इंटर। पंजाब का हरियाणा में चला गया, इंटर, तो वहां पे IGST लगेगा। मतलब यूं समझो दिल्ली सेंटर होने की वजह से, अब रीजन भी बताता हूं क्या हुआ। दिल्ली क्या है, अपने आप में एक स्टेट भी है और सेंटर भी है। दिल्ली अपने आप में एक स्टेट भी है और सेंटर भी है, इसकी वजह से यहां पे दोनों टैक्स लगते हैं, IGST और CGST, ओ सॉरी CGST और SGST. क्लियर है? अच्छा, अपने ही स्टेट में जैसे दिल्ली का माल दिल्ली में बेचा, अगर मान लो मैं दिल्ली में हूं और दिल्ली का माल दिल्ली में बिका तो यहां पे क्या लगेगा?
Intra.
इंट्रा। ठीक है, हरियाणा का हरियाणा में हो जाए तो यहां पे क्या होता है कि स्टेट गवर्नमेंट को भी देना पड़ता है, और दिल्ली क्योंकि सेंटर है, दिल्ली क्या है, सेंटर है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट यहां पे बैठी है, तो क्या हुआ <clears throat> इसमें दो हिस्से करने की बात कही गई।
इसने कहा जब माल एक जगह का दूसरी जगह बिकेगा तो यहां पे दो लोगों का हिस्सा होगा, एक स्टेट का होगा और एक सेंटर का होगा। इसलिए सेंटर और स्टेट दोनों वहां पे बदला गया। जब अपने ही स्टेट का माल अपने ही स्टेट में बिकता है तो सेंटर और स्टेट दोनों लगेगा। जब अपने स्टेट का माल कहीं बाहर जाएगा तो वहां पे IGST चार्ज किया जाता है। क्या चार्ज किया जाता है? IGST चार्ज किया जाता है। नाउ तीसरा कॉन्सेप्ट है हमारे पास GST charge by the seller. कौन चार्ज करेगा? वो सेलर करेगा। यहां पे ध्यान से समझना है क्या बोल रहे हैं। ऑन गुड्स या service on the value after allowing both trade discount and cash discount. Rule ये कहता है, रूल ये कहता है कि ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट कोई भी डिस्काउंट हो, देने के बाद ही जो पैसा बचेगा उस पे GST चार्ज किया जाएगा। कैसे? देखो, मान लो कोई सामान है उस पे लिस्ट प्राइस है, एमआरपी लिखा होता है ना, एमआरपी। दुकान पे जाते हो कोई सामान लेने, मान लो तेल लेने गए या फिर मान लो आटा लेने गए, चलो आटा का 10 किलो का बैग है, उस पर लिखा हुआ है रेट 320 रुपए, लेकिन उस पर आपको डिस्काउंट मिल जाता है। ऐसी जो सेलर है और बायर है, ये कई बार क्या होता है, सेलर बायर आपस में कहते हैं भैया मुझे डिस्काउंट दे दो, वो कहता है ठीक है चलो जी दे दिया डिस्काउंट। तो एक होता है ट्रेड डिस्काउंट, एक होता है कैश डिस्काउंट। मान लो यहाँ पे लिस्ट प्राइस है सामान का 1,20,000 रुपए, क्या सामान है जी 1,20,000, इस पर ट्रेड डिस्काउंट दिया गया 20,000 का, डिफरेंस कितना आया 1 लाख। तो ये जो 1 लाख है, मान लो अब इसमें ये कहता है कि भैया मैं 50% तो अभी दे दूंगा बट 50% बाद में दूंगा। वो कहता है 50% अभी दूंगा बट 50% बाद में दूंगा। वो कहता है ठीक है भैया, जो अभी तुम दोगे उस पर मैं तुमको डिस्काउंट दूंगा 10%। क्या बोला उसने कि जो पैसा अभी दे दोगे उस पर 10% का डिस्काउंट दूंगा। तो 50,000 पे लेस कर दो डिस्काउंट, जो इसका 10% है 5,000, तो बचा कितना 45,000। इस पे GST चार्ज किया जाएगा। तो इस पे CGST मान लो 6% है, SGST मान लो 6% है, टोटल जो इनवॉइस बनेगा, इनवॉइस मतलब उसको जो बिल पकड़ाया जाएगा वो 50,400 रुपए का पकड़ाया जाएगा। यही अगर जो उधार वाला माल है उस पे 50,000 पे जो सीधा सीधा CGST और SGST, क्योंकि इस पे कोई डिस्काउंट नहीं लगा। तो आपने देखा कि पहले ट्रेड डिस्काउंट काटा गया, फिर ट्रेड डिस्काउंट काटने के बाद कैश डिस्काउंट काटा, उसके बाद जो पैसा आएगा उस पर GST चार्ज किया जाएगा। ये दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूं, मैक्सिमम जो अकाउंटेंट होते हैं ये गलती हो जाती है उन लोगों से, या जिसको GST की नॉलेज नहीं है वो गलती कर देते हैं। और GST बड़ा उलझा हुआ सा है, कई बार लोगों को लगता है कि बड़ा आसान है, इसमें बहुत सारे रूल होने की वजह से उलझ गया, यहाँ पे ऐसा यहाँ पे ऐसा, क्योंकि GST पूरा लॉ है जिसे हमने घर में नहीं बनाया, और बनाने में ही इसको कितना टाइम लगा समझो, कितने लोगों ने इस पे अपना दिमाग लगाया, फिर जाके एक टैक्स एप्लीकेबल किया पूरी इंडिया में। पहले सेल टैक्स होता था, वैट होता था, Service Tax होता था, सब हटा के एक ही टैक्स लगा दिया, GST. तो फिर क्लियर है बात ये?
Yes sir.
नाउ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है fourth number, GST paid. GST paid, जब भी हम पी, पी फॉर पेड, पी और आई, वहां पे याद रखना पी और आई इनपुट, इनपुट होता है। क्या होता है जी? इनपुट। तो GST पेड input GST होता है एक तरीके से। इस set off against GST collected, collected वाले में आउटपुट होता है, याद रखना। सी कैसे बनाते हैं? ऐसे पूरा घुमा दोगे तो ओ की तरह बन जाएगा, तो ये ओ याद रखोगे या नहीं? देखो ये पी कैसे बनाते हो, देख रहे हो, और ये आई कैसे लिखते हो तो याद रखोगे। ये सी कैसे बनाते हो और ओ कैसे बनाते हो तो इससे याद रखना। डन? हेलो, ये सी और ये जो सी बनाया और ओ बनाया ये बिल्कुल एक जैसे, तो याद रखना।
Yes sir.
कलेक्टेड में आउटपुट GST होता है और पेड में इनपुट होता है। जब पे करते हैं तो इनपुट होता है। ऐसे याद रखोगे, कंफ्यूजन हो जाती है बच्चों को। जो input GST हो, होता है वो एसेट होती है। देखो मैंने कोई सामान खरीदा तो मैंने GST पे किया तो मेरे लिए एसेट की तरह काम करेगा। मैंने कोई सामान बेचा तो मैंने GST ले लिया, ये कर्ज है मेरे लिए, ये मेरे लिए कर्ज है, गवर्नमेंट को चुकाना है, समझ गए? तो इसलिए इसको लायबिलिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लायबिलिटी। हम क्या करते हैं, जो हमारी लायबिलिटी है, लायबिलिटी है उसमें से हम एसेट माइनस कर देते हैं और जो पैसा बचता है वो गवर्नमेंट को दे देते हैं। और जो पैसा नेगेटिव आ गया तो हम वेट करेंगे, वो रखा रहेगा, वो बाद में एडजस्ट हो जाएगा। समझ गए? मतलब GST कलेक्टेड में से GST पेड माइनस कर दो, जो पैसा बचेगा वो गवर्नमेंट को जमा हो जाएगा। सर ये नेगेटिव आया तो गवर्नमेंट से लेंगे क्या? नहीं। कई बार होता है मन में आता है सर ये मान लो GST कलेक्टेड है, यहाँ पे एग्जांपल ही ले लेते हैं, मान लो दो एग्जांपल पिक कर लेता हूं यहाँ पे। मान लो इसी जो सिचुएशन है, इसी सिचुएशन में हम दो एग्जांपल पिक करते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि GST पेड GST कलेक्टेड से ज्यादा हो, ऐसा हो सकता है। और एक सिचुएशन हो सकता है कि GST कलेक्टेड GST पेड से ज्यादा हो सकता है।
Yes sir.
चलो दो एग्जाम्पल लेते हैं, इस एग्जाम्पल से आपकी जो दुविधा है वो दूर हो जाएगी। चलो ये सेम पिक करते हैं, ये लो जी, ये हटा दूं, इसका तो कोई लेना देना है नहीं। अरे यार आजा भाई, ये लो। ये जो सिचुएशन है, इस सिचुएशन को जरा देखते हैं ध्यान से। देखो ऐसा हो सकता है कि मान लो GST कलेक्टेड यहां पे दस हजार है, कितना है अमाउंट जी? दस हजार GST कलेक्टेड है।
दस हजार।
लो और 8000 GST पेड है, मतलब GST हमने पे किया है कुछ 8000 रुपए। तो ये जो 2000 आया, ये 2000, अ, एक तरीके से पॉजिटिव है। पॉजिटिव मतलब क्या है, पेबल है। तो ये पे करना है हमको। किसको पे करना है, हम पे करेंगे गवर्नमेंट को। ऐसा हो सकता है कि मान लो GST कलेक्टेड तो 9000 आ गया, लेकिन GST पेड जो हमने पे किया है वो कुछ 15000 पे किया है, तो 7000 नेगेटिव है। क्या है 7000 नेगेटिव, तो इसको हम पे नहीं करेंगे, ये हमारे पास पड़ा रहेगा।
नेगेटिव।
जब GST, अ, कलेक्टेड और होगा उसके साथ सेटअप करके जब ये पॉजिटिव होगा तो गवर्नमेंट को पे कर देंगे, नहीं तो ये हमारे पास क्रेडिट में पड़ा रहेगा बाद में सेटअप होने के लिए।
तो वन टू वन जाता है।
जी ये पैसा वापस नहीं आएगा। पहले क्या होता था, रिफंड्स हो जाते थे। पहले क्या होता था, रिफंड कर देती थी गवर्नमेंट। अब ये रिफंड का चक्कर हटा दिया। इन्होंने क्या किया कि भैया अगर नेगेटिव है तो आपके पास आपके अकाउंट में रहेगा खड़ा, और जब आपका कलेक्टेड, आप अपने कलेक्टेड जो GST कलेक्टेड है उसको उससे सेटअप कर सकते हो। मतलब जो आपको गवर्नमेंट को पे करना है, जो आपको पैसा गवर्नमेंट को पे करना है उसमें से माइनस वाला माइनस कर देंगे, जो बचेगा वही आप पे करना, ऐसा बोल दिया। फायदे भी बड़े फायदे हैं, बताता हूं कैसे। मान लो हम बच्चों से फीस चार्ज करते हैं तो हम GST लेते हैं उनसे। ये पैसा किसका पैसा है, गवर्नमेंट का पैसा है, मुझे गवर्नमेंट को पे करना है। अच्छा मान लो हमने एक साउंड सिस्टम खरीदा और साउंड सिस्टम आया 1 लाख रुपए का। उस 1 लाख रुपए में मैंने पे किया GST मान लो 10,000 रुपए मैंने पे किया, बच्चों से फीस ली, फीस में टोटल फीस में 8,000 GST बनती है, मैंने पे कितना किया 10,000, और मैंने चार्ज किया बच्चों से कितना 8, तो मैं गवर्नमेंट को सिर्फ दो हजार, 2000 जो है मेरा पॉजिटिव है एक तरीके से, मैं रखा रखूंगा अपने पास।
दस। आठ।
इसी तरीके की सिचुएशन सेटअप होके सारा GST का पैसा पे नहीं किया जाता गवर्नमेंट को। क्लियर है बात? ये ये काफी इंपॉर्टेंट बात थी जो कई बार कंफ्यूजन हो जाती है और पता नहीं चलता करना क्या है इसका।
यस।
आगे है next, GST paid on purchase, okay, of, uh, of asset is allowed as input credit. जैसे अभी मैंने बोला कि मान लो, uh, हमारे लिए ये विजय लाल भाई साहब टीचिंग सर्विसेज देते हैं और इन्होंने कैमरा बाई किया, क्या बाई किया, कैमरा बाई किया, और उस कैमरे पे इन्होंने GST पे किया 15,000। तो ये क्या है, इनपुट के लिए अलाउ है। इनपुट के लिए अलाउ करने का मतलब क्या है कि मैं इस GST पेड को GST कलेक्टेड के साथ एडजस्ट कर सकता हूं। जैसे यहां पे एडजस्ट किया, इनपुट और आउटपुट है ना, तो इसको हम एडजस्ट कर सकते हैं, मतलब माइनस कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, माइनस कर सकते हैं। मतलब ये इनपुट क्रेडिट का मतलब एक तरीके से ये होता है, इनपुट क्रेडिट का मतलब ये होता है कैन बी एडजस्टेड। याद रखोगे, कैन बी एडजस्टेड। लिख देता हूं यहां पे मैं, ये जो इनपुट क्रेडिट है इसका मतलब क्या है, कैन बी क्या एडजस्टेड, इसको किससे एडजस्ट कर सकते हैं हम लोग, किससे एडजस्ट कर सकते हैं हम लोग? हाँ आ, देखा, ये जो इनपुट क्रेडिट है ये एक तरीके का इनपुट क्रेडिट होता है, इसको कर सकते हैं एडजस्ट। ये देखो अभी इधर एडजस्ट किया ना हमने, ये GST adjust with GST collected, ठीक है। इसको हम क्या कर सकते हैं,
Adjustment
adjust with
GST
GST
credit collected.
Collected. क्या कर सकते हैं इसको एडजस्ट कर सकते हैं GST कलेक्टेड के साथ। डन। नाउ अगला है input GST is not allowed in following cases. आप GST जो input GST है इसको अलाउ नहीं करते हम लोग। कब कब नहीं करते? परचेज, परचेज इज नॉट रजिस्टर्ड। मान लो एक परचेजर है, मान लो मैं खरीदने वाला, सामान खरीदने वाला हूं और मैंने किसी को GST दे दिया, GST का पैसा दे दिया, तो क्या मेरे को GST एडजस्ट करने को मिलेगा? यार जब मैं गवर्नमेंट को पे करने के लिए अलाउड ही नहीं हूं, क्योंकि मैं रजिस्टर्ड हूं ही नहीं, तो फिर उस केस में क्या, तो उसके लिए ये अलाउ नहीं होगा।
नहीं होगा।
बिल्डिंग का कोई रिपेयर करवाया, बेशक मैं ही हूं, बेशक मैं ही हूं, और हमने अपने स्टूडियो का, हमारी जो बिल्डिंग है उसका हमने रिपेयर का खर्चा किया, तो जो रिपेयर का पैसा खर्च किया हमने, वो आपको बता दूं वो अलाउ नहीं होता। रिपेयर पे हमने GST पे किया, वो अलाउ नहीं है। फूड एंड बिवरेजेस, मान लो हमारी पूरी टीम ऑफिस से गई पार्टी में और हमने मान लो किसी फाइव स्टार में पार्टी की, अब फाइव स्टार में पार्टी की, वहां पे हमने GST पे किया, भाई खाना खाएंगे, मान लो बिल आया बीस हजार रुपए का, अब बीस हजार में मान लो GST चार्ज है, तो क्या वो GST में एडजस्ट कर सकता हूं? आंसर है नो, कोई GST एडजस्टमेंट नहीं मिलेगी इसमें। क्लियर है? क्योंकि ये फाइनल कंजम्पशन माना जाता है एक तरीके से। मतलब यूं समझो कि एक तरीके से इस तरीके की सिचुएशंस में अलाउ नहीं रहेगा। दैट मीन्स रेस्टोरेंट बिल में, रिफ्रेशमेंट एटसेट्रा, इन सब में अलाउ नहीं होता। अगला membership fee for club, health and fitness centre, यहां पे भी GST इनपुट अलाउ नहीं होगा। फिर बता दूं, GST इनपुट अलाउ नहीं होगा, मतलब सेट ऑफ नॉट अलाउ। और यहां पे क्या बताया, जो पहले मैं बताया, यहां पे सेट ऑफ अलाउ होगा। क्या होगा जी?
Setup allow.
सेट ऑफ
Allow.
अलाउड होगा।
क्लियर है? कोई दिक्कत नहीं।
No sir.
अगला है इसमें हेल्थ का इंश्योरेंस अगर कोई कराता है, जैसे कि मान लो हमने हेल्थ का इंश्योरेंस कराया, जैसे हमारी पूरी फैमिली का हेल्थ का इंश्योरेंस है, और अभी पीछे जब हमने कराया तो उसमें GST ही पांच हजार पे गया, तो वो हेल्थ के इंश्योरेंस में जो GST पे किया है वो अलाउ नहीं होगा। क्लियर है बात ये?
Yes sir.
फिर अगर आपने कोई डोनेशन दिया है वहां पे भी GST का पैसा अलाउ नहीं होगा। ये स्पेशल केसेस है जहां पे GST अलाउ नहीं होगा। क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में, क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे कि बताओ ऐसी कौन-कौन सी सिचुएशन जहां पे GST सेट ऑफ अलाउ नहीं होगा। या मान लो जो आपके पास एमसीक्यू क्वेश्चन आएगा उसमें पूछ सकते हैं कि कहां-कहां GST अलाउ नहीं होगा, तो फिर बताना पड़ेगा ना।
होगा।
डोनेशन के केस में, हेल्थ इंश्योरेंस के केस में, परचेजर अगर, अ, नॉट रजिस्टर्ड है उस केस में, मेंबरशिप का कोई अगर है, हेल्थ फिटनेस या क्लब के केस में, फूड बेवरेजेस वहां पे नहीं मिलता, रिपेयर ऑफ बिल्डिंग नहीं मिलता, बताना पड़ेगा। समझ गए? अगला, in above cases GST paid is an expense, ये खर्चा माना जाएगा, आपके लिए एसेट नहीं माना जाएगा। ऊपर वाले केस में GST जो अभी ये बताया था यहां पे, वो ये जो है एक तरीके से ये एसेट माना जाएगा।
एसेट बनता है।
क्लियर है? नाउ अगला है सात number, GST paid is reverse in following cases.
Yes sir.
Reverse हो जाता है, जैसे हमने कभी GST पे किया, जैसे मान लो हम ही हैं, अब हम क्या हैं, पेन ड्राइव्स बच्चों को, अ, जो वीडियो लेक्चर्स है वो भेजने, भेजने के लिए हम लोग पेन ड्राइव बाई करते हैं। मान लो हमने, अ, कोई नई पेन ड्राइव, कोई, कोई नई कंपनी आई, पीछे हुआ हमारे साथ, कोई नई कंपनी आई, हमें लगा चलो यार ये वाला पेन ड्राइव बाई कर लेते हैं। जब हमने वो पेन ड्राइव बाई किया तो उसमें डेटा ही बहुत देर में पेन ड्राइव में जा रहा है। फिर बच्चों से कई बच्चे जिनको हमने भेज भी दिया, उन्होंने बोला सर वो पेन ड्राइव कुछ दिनों बाद चलती नहीं है ठीक से, तो हमें लगा अरे तो गड़बड़ है। हमने सौ पेन ड्राइव खरीदे थे, GST पे किया था वहां पे, लेकिन हमें लगा कि अरे तो पेन ड्राइव बेकार है। गए दुकानदार के पास जिससे हमारा सामान आता है ये सारा, तो उसको बोला ये तो पेन ड्राइव नहीं चाहिए, रिवर, तो हमने वापस कर दिया उसको। तो जो उसमें GST हमने पे किया था उसको भी रिवर्स हो गया। क्लियर है? तो GST हमने पे किया था वो रिवर्स हो जाएगा एक तरीके से।
वापस आपके पास
तो परचेज रिटर्न के केस में, परचेज रिटर्न के केस में GST रिवर्स हुआ, तो वो तो हमारा पैसा तो देगा या उसके बदले दूसरा सामान देगा, बट उसने जो हमसे GST चार्ज किया था वो उसके लिए एडजस्ट करेगा वहां पे और बोलेगा भैया हमने GST इनसे लिया था पहले, लेकिन अब वो GST हमें रिवर्स करना है क्योंकि इन्होंने सामान हमारा वापस कर दिया। समझ गए?
तो वापस पैसा उसको दे दीजिए सेलर को।
तो सिंपल सी बात है, मान लो हमने वो सामान खरीदा था मान लो, अ, दस हजार रुपए का, तो दस हजार रुपये मान लो उसमें दो, दो हजार रुपये GST का था, तो दस हजार के बदले उसने हमारे को दूसरा सामान दे दिया, और जो उसने GST लिखा था कलेक्टेड वो हटा देगा उसको, मतलब उसके लिए सेटअप हो जाएगा एक तरीके से। क्लियर है? नेक्स्ट है रिबेट रिसीव्ड ऑन परचेज। कोई परचेज किया हमने और उस पर हमें रिबेट मिल गया, वहाँ पे भी GST जो है वो क्या हो जाएगा, सेटअप हो जाएगा। Goods taken by proprietor for personal use, goods taken by proprietor for personal use. देखो जब हम परचेज करते हैं तो एंट्री क्या करते हैं, परचेज अकाउंट डेबिट, फिर क्या करते हैं उसमें input CGST, output input CGST, input SGST करते हैं पक्का।
S Yes sir.
फिर आगे क्या करते हैं, टू कैश या बैंक जो भी है, तो वहाँ पे आपने परचेज किया, लेकिन परचेज पे आपने GST दिया।
जो
और जब प्रोप्राइटर, अभी आगे चल के अगला चैप्टर सिखाऊँगा जब हम जर्नल का चैप्टर सीखेंगे, वहाँ पे चीज ज्यादा क्लियर होगी। अभी जो मैंने बोल दिया शायद क्लियर ना हो। तो नॉर्मली जब प्रोप्राइटर अपने पर्सनल यूज के लिए पैसे निकालता है तो वहाँ पे जो GST है वहाँ पे एक तरीके से रिवर्स हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन एमसीक्यू क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, इसलिए हमने इसको सेपरेटली रखा। फिर गुड्स गिवन एज डोनेशन और सैंपल, यहाँ पे भी जो GST है जो पे किया हमने GST, वो क्या हो जाएगा जी, रिवर्स हो जाएगा। इसी तरीके से goods distributed among staff for their welfare, अगर स्टाफ के वेलफेयर के लिए GST पे किया है तो वहाँ पे भी क्या हो जाएगा, एक तरीके से रिवर्स हो जाएगा। गुड्स लॉस्ट हो गया, स्टॉलन हो गया, डिस्ट्रॉयड हो गया, यहाँ पे भी जो GST है वो क्या हो जाएगा, एक तरीके से रिवर्स हो जाएगा।
Reverse.
क्लियर है बात ये? नाउ इसके अलावा कुछ और भी चीजें हैं, जैसे कि GST कलेक्टेड मतलब output CGST is revised in the following cases, reversed, जैसे यहाँ पे रिवर्स्ड हुआ ना, इनपुट CGST कब कब रिवर्स्ड होगा, इन सिचुएशन में। तो आउटपुट CGST कब कब रिवर्स्ड होगा जी, इन सिचुएशन में, सेल रिटर्न के केस में और रिबेट अलाउड ऑन सेल्स, इन दो केसेस में ये रिवर्स्ड हो जाएगा। क्लियर है बात?
Yes sir.
इसके बाद जो GST है is not levied on the following sales या सर्विसेज, मतलब GST इन इन सिचुएशन में लगता ही नहीं है। सैलरीज एंड वेजेस, मतलब मान लो मैं रजिस्टर्ड सेलर हूँ और मैं कुछ पे कर रहा हूँ तो यहाँ पे GST अलाउ नहीं है, मतलब GST यहाँ पे चार्ज होगा ही नहीं, GST लगेगा ही नहीं, GST फ्री एक तरीके से समझो। हमने सैलरी या वेजेस दिया वहाँ पे GST कटेगा नहीं, चाहे कितनी भी बड़ी कंपनी हो, इससे फर्क नहीं पड़ता। एजुकेशनल सर्विसेज पे GST नहीं लगता, एजुकेशनल सर्विसेज पे GST नहीं लगता। हेल्थ सर्विसेज जो कंसल्टिंग सर्विस मतलब कंसल्टिंग ओनली है वहाँ पे GST नहीं लगता, डॉक्टर हमसे GST नहीं चार्ज करेगा, ठीक है। फिर है इलेक्ट्रिसिटी एंड वाटर सर्विसेज, यहाँ पे GST नहीं लगता, देखते हो, मतलब जो, जो इलेक्ट्रिसिटी और वाटर सर्विसेज है वहाँ नहीं लगेगा। इंटरेस्ट का पैसा वहाँ पे GST नहीं लगेगा। फिर supply of service to government, अगर गवर्नमेंट को कोई आपने सर्विस दी वहाँ पे GST नहीं लगेगा। Supply to embassies of other countries या यूएनओ, यहाँ पे भी GST नहीं लगेगा। तो छोटी-छोटी चीजें हैं जहाँ से आपसे ये चीजें पूछ सकते हैं, तो इसलिए बेहतर है कि इन सब चीजों को अच्छी तरीके से समझ लो। इसके बाद कुछ और चीजें हैं, जैसे GST is not charge, GST charge नहीं होगा कहाँ पे, on receipt of advance against sales. कई बार मान लो हमने एडवांस रिसीव किया तो वहाँ पे GST उस समय नहीं होगा। GST is not paid on payment of advance for purchase.
मतलब यहाँ पे GST चार्ज नहीं किया जाएगा। जो फाइनल सेल या फाइनल परचेज होगा वहीं पे GST लगेगा। क्लियर है बात? ये छोटी-छोटी बातें जो थी ना, बड़ी इंपॉर्टेंट बातें थी, जिसको अगर आप, अ, मतलब इग्नोर कर दो तो बड़ी प्रॉब्लम में आ सकते हो, क्योंकि थ्योरेटिकली भी पूछ सकते हैं एग्जाम में, इसके ऊपर कोई एमसीक्यू क्वेश्चन उठा के डाल दिया तो नहीं होगा, क्योंकि डेप्थ की चीजें हैं। ओके, नाउ एक इंपॉर्टेंट बात और है यहाँ पे कि setup of input GST against output GST. जो इनपुट GST है उसको आउटपुट GST के साथ कैसे एडजस्ट करोगे? सबसे पहले एबीसीडी में सी पहले आता है, तो CGST याद रखना, CGST के बाद SGST याद रखना, ये दोनों तो एक साथ ही आते हैं, और IGST सबसे अलग होता है। अपने हेड, अपना हेड बोलते हैं, CGST को सबसे पहले CGST से एडजस्ट करते। अगर CGST का इनपुट CGST से एडजस्ट नहीं हुआ तो हम उसको IGST से एडजस्ट करते हैं। किससे एडजस्ट करते हैं?
I G S T
CGST को SGST से नहीं एडजस्ट करते और ना ही SGST को CGST से एडजस्ट करते। इसका मतलब अभी अगले एग्जांपल में बताऊंगा। CGST को किससे एडजस्ट करते हैं जी? पहले इन आउटपुट CGST से। जब ये पूरा हो गया तो ठीक है, नहीं एडजस्ट हुआ तो फिर IGST से एडजस्ट करेंगे। क्लियर है नाउ? और फिर भी नहीं हुआ तो बच के रहेगा, अगली बार एडजस्ट करेंगे, ऐसा होता है। SGST को पहले आउटपुट SGST से एडजस्ट करेंगे, नहीं होगा तो फिर IGST से एडजस्ट करेंगे। समझ में आया? फिर IGST को पहले IGST से एडजस्ट करेंगे, यहां पूरा नहीं होगा तो IGST को CGST से एडजस्ट करेंगे, यहां भी पूरे नहीं हुए तो फिर SGST से एडजस्ट करेंगे। सर ये क्या गेम बता दिया आपने? ये गेम बताता हूं अभी। ये बात क्लियर है, ये तो पता चल गया। याद रखो ना, CGST को पहले CGST से नहीं हुआ तो फिर IGST से, SGST को SGST से नहीं हुआ तो फिर IGST से, IGST को पहले IGST से, फिर भी नहीं हुआ तो CGST से, फिर नहीं हुआ तो SGST से।
C G S T
इसके लिए मैंने एक एग्जांपल रखा है, जैसे यहां पे देखो, मान लो इनपुट CGST है हमारे पास 3000 का और आउटपुट CGST हमारे पास 2500 का, तो ये डिफरेंस आ रहा है, ये डिफरेंस पॉजिटिव है तो एक तरीके से एसेट है, मतलब इनपुट ज्यादा है और आउटपुट क्या है, कम है। मैंने बोला था इनपुट हमारे लिए क्या होता है, एसेट होता है, आउटपुट क्या होता है हमारे लिए, लायबिलिटी होती है। तो एसेट ज्यादा है लायबिलिटी से, तो 5000 जो है पॉजिटिव है, हो गया एडजस्ट, एडजस्ट कर लिया। मान लो SGST 3000 है और आउटपुट ये हमारे पास 2500 है, तो यहां पे क्या हो गया जी, यहां पे क्या हो गया, 500 रुपए, 2500 है तो पांच, पांच सौ रुपए क्या हो गया, पॉजिटिव है, ये बैलेंस बच गया। मान लो चलो एक एग्जांपल और ले लेते हैं यहाँ पे हम लोग। अब ध्यान से देखना जो बता रहा हूं, तो नहीं तो समझ में नहीं आएगा। IGST मान लो ये है, इनपुट है 4000, इनपुट क्या है 4000 और आउटपुट है मान लो हमारे पास आ, तीन हजार दो सौ, नहीं चार हजार आठ सौ, चार हजार आठ सौ क्या हो गया ये?
आठ सौ। नेगेटिव।
नेगेटिव हो गया। क्या हो गया ये?
नेगेटिव।
कितना नेगेटिव हो गया?
आठ सौ।
तो पता है हम क्या करेंगे यहां पे, अब सेटअप करेंगे।
हम्म।
अब देखो सेटअप क्या करेंगे बताता हूं। हम क्या करेंगे, जो हमारा जी, जो हमारा इनपुट, देखो इनपुट IGST है, कितना है
चार हजार।
चार हजार, मैंने बोला ना यहाँ पे, ये देखो जो हमारे पास इनपुट है उसको आउटपुट से एडजस्ट करते हैं। किससे एडजस्ट करते हैं?
आउटपुट।
तो इसमें से लेस कर दो क्या, आउटपुट IGST कर दिया एडजस्ट, ये तो चार हजार आठ सौ आ रहा है, तो ये तो नेगेटिव हो गया।
IGST. Yes. So negative.
क्या हो गया जी?
Negative.
नेगेटिव हो गया। तो ये जो नेगेटिव हो गया आठ सौ रुपये, तो यहां पे क्या करेंगे, सेटअप फ्रॉम,
Output.
किससे बोला था मैंने सेटअप करेंगे इसको,
S G S T I G नहीं C G S T S G S T.
किससे करेंगे, पहले CGST से या GST से?
C G S T से।
तो देखो हमने यहाँ पे बताई है बात ये, किससे क्या करोगे आप, CGST से एडजस्ट करोगे। तो CGST है हमारे पास पैसा, हम मतलब पहले क्या करो, देखो पहले ना अपने हेड से एडजस्ट होता है सबसे पहले, उसके बाद ये जो पाँच सौ रुपये है एक तरीके से, ये क्या है आपके पास पाँच सौ रुपये बैलेंस बच रहा है ना आपके पास।
बैलेंस।
तो अगर बैलेंस बच रहा है, पॉजिटिव है तो आप एडजस्ट कर सकते हो, नेगेटिव है तो फिर उस केस में क्या है एडजस्ट, मतलब पॉजिटिव है ना, इनपुट पड़ा है आपके पास, इसको बोलते हैं ये इनपुट पड़ा है आपके पास। क्या पड़ा है जी?
इनपुट।
इनपुट पड़ा है। तो इस हिसाब से हमको क्या करना चाहिए, इसको एडजस्ट करना चाहिए CGST से। कितना CGST है आपके पास?
पाँच सौ।
पाँच सौ। ये एडजस्ट कर लो तो अभी भी ये नेगेटिव है। कितना नेगेटिव है?
तीन सौ।
अब इसको सेटअप कर सकते हो फ्रॉम SGST से।
S G S T.
तीन सौ एडजस्ट करने हैं और हमारे पास है कितना? पांच सौ, तो ये तीन सौ ही एडजस्ट करो। समझ गए? तो इस हिसाब से ये हो जाएगा पूरा नील। अब मेरी बात ढंग से समझना जो मैं बोल रहा हूं। देखो यहां पे पता है क्या, जो गवर्नमेंट को हम पे करेंगे, नहीं गवर्नमेंट को पे नहीं करेंगे, जो हमारे पास बचा हुआ है, गवर्नमेंट को तो पे करने वाला बचा ही नहीं बैलेंस यहाँ पे। ये जो आठ सौ है ना, आठ सौ में से पहले पांच सौ हटाओ, एडजस्ट करो, तो बचे कितने? तीन सौ।
तीन सौ।
तीन सौ यहां से लो तो आपके पास जो बैलेंस बचेगा वो सिर्फ दो सौ बचेगा, वो भी SGST का बचेगा।
दो सौ।
किसका बचेगा?
S G S T
SGST में दो सौ रुपये पॉजिटिव है, वही बैलेंस शीट में दिखाया जाएगा। समझ गए?
वही बैलेंस शीट में दिखाया जाएगा। पॉजिटिव है तो मैंने बोला था ना बैलेंस शीट में पॉजिटिव साइड दिखाएंगे। अभी बैलेंस शीट का फंडा, ये बाकी चीजें चैप्टर नंबर 18 के बाद समझ में आएगा, इसलिए ज्यादा दिमाग चलाने की जरूरत नहीं है, जो बोला है उसको अभी समझ लो। क्लियर है? गुड। नेक्स्ट है, इसमें एक एग्जांपल 5 नंबर लिया है। यहां पे देखो, यहां पे सिचुएशन क्या है, 10,000 इनपुट है जबकि आउटपुट कितना है 12,500, तो 2,500 क्या है एक तरीके से लायबिलिटीज है, you have to pay to government. क्या है ये? ये गवर्नमेंट को पे करना है एक तरीके से। किसको पे करना है जी?
गवर्नमेंट।
गवर्नमेंट को पे करना है। इसी तरीके से मान लो SGST है 10,000 का और यहाँ पे आउटपुट कितना है 12,500 का, तो 2,500 क्या है एक तरीके से लायबिलिटीज है। अच्छा एक चीज और, हाँ यहाँ पे एक गलती हो गई, बताता हूँ गलती क्या हुई है। ये सारी फिगर जो है ना, ये वाली, ये वाली जो है यहाँ पे, ये हमें करना क्या था, एक मिनट, ये हमसे एडजस्टमेंट में इस तरीके से होनी चाहिए थी, इस वाले में फिगर में लिखने लग रहा था लेकिन ये गड़बड़ हुआ। यहाँ पे क्या है एक तरीके से ये नेगेटिव, एक तरीके से ये क्या है नेगेटिव आएगा, ये आएगा पेबल टू गवर्नमेंट, ये क्या आएगा पेबल टू गवर्नमेंट। ये जो नेगेटिव है ना, अभी बता रहा हूं मैं आपको, रुको, ये 500 आया ना, ये एक तरीके से क्या है पेबल है, ये पेबल ये एक तरीके से क्या आउटपुट हो गया, क्या हो गया आउटपुट, मतलब 500 रुपये गवर्नमेंट को पे करना है। यहाँ पे भी 500 रुपये गवर्नमेंट को पे करना है और यहाँ पे भी गवर्नमेंट को कितना पे करना है, यहाँ पे था नहीं, यहाँ पे 4000 था और 4800 आउटपुट है, तो आउटपुट अभी भी ज्यादा है, आउटपुट अभी भी ज्यादा है।
आठ सौ।
आप इस तरीके से रख लो या नहीं भी रखना चाहते तो उसको पहले वाले एग्जाम्पल पे भी सेट कर सकते हो जो पहले किया था। ये वाली स्टोरी मैं रुक के भी डिस्कस कर दूंगा, चलो कोई बात नहीं, ये वाले पे कंफ्यूज नहीं करते हैं आपको, आ, हो सकता था बट कंफ्यूजन नहीं रखते हैं, इसको यहीं पे रहने दो अभी, ठीक। अभी यहाँ पे वापस आते हैं, यहाँ पे क्या एक तरीके से 10,000 हमारा इनपुट था, मतलब हमने पे किया है, और हमने ये एक तरीके से हमने जब कोई परचेजेस की उस पर 10,000 हमने GST पे किया और हमने कलेक्ट कितना किया GST 12,500, तो 2,500 हम क्या करेंगे गवर्नमेंट को पे करेंगे। किसको पे करेंगे गवर्नमेंट को।
गवर्नमेंट।
यहां पे भी कितना है 10,000 है और ये कितना है
एक एक दस।
12,500, तो यहां पे 2,500 क्या करेंगे गवर्नमेंट को पे करेंगे। ये वाली जो स्टोरी है अभी आ, मत समझो, इस वाली की चीज को मेरे ख्याल से क्लियर हो गई होगी, तो आपको सेटअप करने का तरीका क्लियर हो गया होगा कि सेटअप करने का तरीका क्या होता है। क्लियर है?
Yes sir.
हेलो, ठीक है।
Yes sir.
यहां पे भी ये बात क्लियर हो गई आपको। चलो एक एग्जांपल और उठा लेते हैं। मान लो यहां पे मान लो ये 4000 है और ये हमारे पास 4800 है, मतलब हमने GST पे किया 4000 और GST कलेक्ट किया कितना 4800, तो ये 800 रुपये इसमें भी बच रहा है, तो ये हम गवर्नमेंट को पे करेंगे। ये भी एक तरीके से क्या है लायबिलिटीज है। सेटअप करने के लिए एक बड़ा सा क्वेश्चन पिक करेंगे, वहां पे ज्यादा डिटेल में चर्चा करूंगा इसके बारे में, ठीक। कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं।
No sir.